नमस्ते and welcome back to my channel friends तो आज हम देहरादून से निकले हैं चक्राता के लिए जो की देहरादून से लगभग कितना है 95 km दूर है और टेमपरेचर में भी काफी डिफरेंस है हाइट पे है क्योंकि जो चक्राता है वो हाइट पे देहरादून के कंपेरेटिवली और देहरादून क जो टेमपरेचर है वो है अराउंड 33 के आसपास है 33 डिग्री सेल्सियस और चक्राता में टेमपरेचर थोड़ा कम रहता है अभी फिलाल जो हमने चेक किया है तो वहां का टेमपरेचर 26 डिग्री शोर है और लगभग तीन घंटे का रास्ता है और यह जादा मतलब नजदी देखिए है यह जो हिल स्टेशन से मसूरी और चकराता दनोल्टी यह सभी के सभी देहरादून के आसपास ही पड़ती है अभी तक तो पूरा प्लेन रास्ता ही है आगे देखने है अभी तक प्लेन क्या है मतलब कभी चड़ाई है थोड़ी सी कभी उतराई है और चड़ाई है शायद लास्ट की 25-30 किलोमेटर बदाते है कि चकराता के लिए लगभग 25-30 किलोमेटर बाद में चड़ाई आती है और मतलब बहुत ज़्यादा अलिवेटेड नहीं है फ्रेज उसकी दुकाने भी अरस्त्रे में आती है यह तो यहां पे शायद ही बाग हो गह रहा है तो यहीं लोग बैठे हैं बाहर यह फ्रेश फ्रूट्स यह लोग बेचने हैं तो बगीचे की हैं तो बस अब हम लोग पहुंचे हैं सेला कुई और देहरादून से जो घाटी वाला जो रास्ता है उस साइड हम लोग आ गए थे राजपूर रोड से दून घ यहां से बस अब यह सेला कोई हमने अजस्ट अभी क्रॉस किया है आदा घंटा में लगया ना आदा घंटा में लगया और सेला कोई जस्ट अभी क्रॉस किया है च्राफिक है अच्छी हाइवे नहीं है शायद इसलिए मतलब रोड भी बहुत अच्छी क्वालिटी का नहीं तो हम लोग लगभग 40 km चल चुके हैं देहरादून से और अभी हाइवे पहुंचे नहीं है मतलब आगे जाके यह जो रोड है चक्राटा रोड है यह जाके हाइवे पर मिल जाते हैं यह जो डेलो ग्रें हstalरा आगे है इन देहरादून से अभ तो है रोड बन गया रिख्डाया यह पधाये आप हम लोग अप्र्यम जीए मतल अभी हम लिग जी में से तब हमगे पकड़ा थख्यास तक रहाँ बच्चे नहा रही है, नहर है कोई शायद हाँ नहर है, और यह देखिए जरह, अच्छी घर में बहुत हो रही है, तो यह आसपास के जो लोकल गाउं है, उस एरिया के बच्चे आजाते होंगे, और वह मस्ती कर रहे हैं, अजोई कर रहे है, यह मारी देख दो, अच्छा, यह बहाँ से न लाक है, अंदर से लिया है, यह हाईवे स्टाट होंगे है, यह यहां से, अब बहाण कर रहे है, यह ब्रेकर, ब्रेकर बढ़े खतरनाक बनाए है वे ना इस रोड पे, यह देखिए जरह, यह कहां कहां है, मसूरी 61 किलो मेटर चकराथा, 50 किलो मेट अच्छा, मसूरी भी जा सकते है इस रोड से, फिर से ब्रेकर, पहाड दिख रही है, अभी दो दिन से आप लोग नोटिस किया है, पहाड है उदर की और पदा नहीं, फोग है क्या है, विजिबिटी बहुत कम है पहाडों कि साइधर चाह बारिश भी नहीं हो रही है, यह मुष्चर की वज़े से मिस्ट बन गई है, मिस्ट बन गई है, क्योंकि पॉलिशन जैसा तो कुछ यह नहीं है, क्योंकि अशा जब हमारे दिली में होता है, बंदर हम लोग बोलते है कि पॉलिशन से ऐसा है, यहाँ पे तो ऐसा कुछ नहीं है, विजिबिटी बहुत कम हो पिछले दो दिन से, रोड की क्वालिटी यहां पे तो यह लग रहा है, नया ही बना हो यह रोड ना, शिवाय रिजोट, यहां पे रिजोट्स भी है, हाफिय रिजोट्स है, इस रोड के तो, एक्शली मांटेंस बिल्कुल नजदीक है यहां से न, तो व्यू एक तरीके से व्यू पॉइंट से अब अगर देखें, कि व्यू बहुत अच्छी आएंगे, यहां पे भी अगर स्टी करते हैं, पर टैंपरिचर वाली बात तकर देखें, तो टैंपरिचर तो ज्यादा ही है, इस रोड का नाम है, विकास नदर चक्राता रोड, तो वो पीछे विकास न बार कूर ठंटेड, जड़ो 20 किलमेटर, अब का वाग है, अब शेच चड़ाई शुरू हो गी है, क्योंकि बिल्कुल यसा नहीं है, एकदम की खड़ी चड़ाई हो, है चड़ाई, हलके हलकी से जैसे ही कारव आता है, तो एकदम से चड़ाई आती है, अभी पांच प्रवादा और जाता, तोड़ी हो जाएगा, मत्द वैलिविशन हो जाएगा, क्योंकि गूगल में वो ड्राम्ड दिख रहे है, अच्छा, यह कॉन सा एरिया है, यह है बाड़ वाला, चक्राता बचाय जी, यहां से 47 किलमेटर, यह मुनोत्री है इदर, राइट है यह मु 30 किलो मेटर, 140 किलो मेटर, यह मुनोत्री है, यह मुमनोत्री हां, यह मुझा घ्री विए वाट्री में व्यूस तो है यह ही अच्छी, ग्रीन व्यू ए इल व्यू है, वोटल के नाम भी वैसी है, यह है, उसी ही साबसे रख लेते हैं, लोग को टूरिस्ट आते होंगे काफ क्योंकि रिजोर्ट्स इतनी है कोपटी कालसी 3 किलो मेटर है कालसी कालसी भी नाम बहुत सुना है कोई हील स्टेशन है ज्यादा बड़ा नहीं चोटा साही कालसी ऐसा लगता है कि शाहे दिये वैली के अंदे पूरी आप जादान आगया तो हाइट तो जादल नहीं लग रही है अभी तक तो और अगर लास्ट में हाइट आएगी भी यह दलान चल रही है पूरी इतना चड़े थे उतना तो उतर चुके हैं लोग हाँ ऐसा ही लग रहे है यह भी वैली ही है वह नहीं देखेंगे वह ऐसी चिला नहीं देखेंगे जान प्रमारे रोट्çonsला नहीं है पर यहाँ से देखेंगा अपर यह से बीच्छ से देखेंगा क्या आँ जाहना आपकर पहारए है overall अनन दायक, मन्मोहक दो के भार ऑगा ही तो च्टो मतहले होता है एद अपपानी है औि एद भार दिये है दो को पॉल्म यहा है कन्यों चाले है स्वॉति weiterhin हो दो करहते हैं कम है बहुत कम है नदी में थान गुप कर से सли बहुत है इब अव इसी पहँपन को तक बहुत करने की दिस के वारे में है है कि ज्यादा बढ θरकित कि छोटा सा ह tobahan यह सामने कल्सी शहर है जो बिल्कुल सामने हाई है कल्सी शहर है अब हाईगी आगे हाईट है अब हाईट तो है मसूरी से ज्याद है मसूरी से ज्याद है 2150 मेटर अच्छा मतलब से लेवल से अगर हम देखें तो इसका तेंपरेचर मतलब मैंने देखा तीन डिगरी बलकी ज्यादा था ऐसे कैसे थोड़ा बहुत वह तो सरांडिंग्स का भी फर्क हो यहां से भी जा सकते है 142 km यह यह नो 3 भी जा रहे हैं यह तो है मतलब यह ना रास्ते जो भी है सारे इंटर कनेक्टेड है नी रास्ता बहुत खुबसूरत है घर बहुत सुंदर सुंदर है रोड की क्वालिटी बहुत अच्छी है अभी तक जो है क्यों है अभी तर भी हाँ ज्यादा तारीफ न कर बहुत प्यारे प्यारे है चोटे-चोटे मंदब न एकदम पहाड़ों वाली फिलिंग आ गई है मसूरी 2005 अच्छा तो लगभाग 150 मीटर्स का हाँ ज्यादा नहीं है 150 मीटर्स का है इस हाइट स्चार्ट हो गई है बट हाइट बूस से तरह की है हाँ बहुत जादे तो थोड़ा सच चड़ाई आ गई है इसकी बेड़ कर लेका है अब आरवी रहा है कि विजेशी नागरिक पर बंद मुच्छा है अच्छा यहां पर फोटोग्राफी बंद है जी मैं बंद कर रही हूं अभी यहां पर फोटोग्राफी पर फोटोग्राइब भी गया है वहां पर फोटोग्र्नर्स अलाओ मीखी तो पहले हम जैसे और बाकी व्लोगर्स के वीडियो देख ते थे ना कि फोरन में गई हैं किसी और देश में मतलब इंदिया के अलावा और वहां पर उनको किसी इसी एरिया में सपेश्रे तो अभी फिलाल है अभी यहां पर देखा कि पॉर्नर्स अलाओड ऐसा लिका हुआ देखा ना तो हम लोग रिलेट कर पाई अच्छा तो यह मतलब नेचुरल बात है कोई इसमें ऐसा कोई डिस्पूटिड बात नहीं है कि हां कि हम पॉर्नर्स को अलाओड नहीं करते हैं तो बहुत सारे हर कंट्री में कुछ ऐसे एरिया हो सकते हैं चाहिए वो डिस्पूर्केड हो या फिर अगर वो डिफैंस एरिया है तो वहां पर इस तरीके के अगर कोई रूल्स मनाए हुए हैं तो उसमें कुछ अलग या गलत बात नहीं है और शूटिंग तो वहां पर अलाओड नहीं थी उन्होंने लिखा हुआ था फोटोग्रेफी प्रोहिबिटिट तो अगर मैं बनाती वीडियो अगर वो कोई बहुत से ना भी नोटिस करता तो बहुत गलत हो जाता ना तो मैंने उस टाइम पर कैमरा बंधी कर दिया था हो जब और आप गर्या है है अब जो मैंने आपको दिखाये था गाहों जो तक Alemm mozeु कार सिखाया आप यह ब्रू कर दो, ने रिटाल, बना, पर ना. यहां बटना है टॉन हे रहा है? यह वह पूरा हिएक टान को पूरा इक तरीके से से टनंता जो फूरा यू वन गया एकनम यू टन वाला कट्था यह उब बना यह प्रश्य चीज उब करेद चीज आप एस तरही के ने यह शाला यह क्या बोलते हैं को पहाड़ों पे जगें जगें अगर बारिश है तो इस तरीके की बना रखी होती है और उसके अलबा बस्टेंग तो भी फचाय था बस्टेंग नहीं वर्शा शाला ही होती है ना पहाडी रीजिनल हम देखा है हर जगे वर्शा शाला इस तरीके की बना ही होती है अभी काम चल आप के किया अपैंसे यह समय और ऑपर से पहार जढ़ा आए यहां से यह हां से यह जढ़ा ओंप बारीश में प।थल पड़े यहां पर आप स सफाई कहां में जढ़े हा रियेहां प।थर पथघर नगरे ही पहार तो यह कच्छे से ही लग रहे हैं बाड में कुछ्चे सही है जैसे की नीचे पत्थर जड़ी ही रहते है यहां पीच गए वे पर एक चीज है नुटिस के आपने यहां पर वो नहीं है डील नमबर जदा गार्स का जैसे की मसोरी में मिलता है अच्छा पैडे सटरे मिलेगे आज तरह जाए तो अच्छा पारिश में तो बसी रास्ता खराब हो जाता होगा मुझे लग लगए बतलब ड्रेवल करने लायक नहीं बचे रास्ता गर भारीश हो जाए तो इस तरीके के यह ना बाहर जड़े हुए है प्रॉसके सबसे ट्राफिक भी थोड़े कम लिए अभी बतलब ना क्या बता हूं आपको इस यहां पर ना ज्यादा हुआ नहीं है यह चीज एक्सप्लोर अभी चक्राता कि बहुत ज्यादा टूरिस्ट आता नहीं है यहां पर जैसे मसूरी शिमला बड़े-बड़े मनाली जैसे वहां पर रहते है भी यहां पर आता नहीं है इनना ज्यादा टूरिस्ट है जब पीछे फूल था ना तो आपने देखाऊ गा एक नया पूल बनाए हुआ यह जब चाहिना के साथ स्टेंड़ औफ हो है ना उसके अब चाफी ते इसे पूल बनाए गए गए यहां बन जो आर्मी के हैवी वीकल्स हों आर्टिलरियो गन्स हों उनके लोड के साथ हाँ ताकि जल्दी पहुंचा जा सके जो भी जिस भी तरीके की हैल पे बौडर पे जल्दी पॉंच सके आज कर हैवी समाल है यहां इसी दिए फॉर्ण को रिस्ट्रिक्ट किया हुए इस एरिया म ब्यां से आगे चाइना बॉडरर है जो इसी लिए थोड़ी स्ट्रिपनेस्त है यहां पे फॉर्णर के लिए चाहिँ हंग हम आदे रास्ते पोँचे 32 किलो मिटर अभी बचांग है यहां से चकराता और रास्ता बड़ा खराब सा है सोचा भी था और दुकाने वगएर अभी कुछ भी नहीं पड़ी है बीच में पिछले लगवाग दस पंदरा के मतलब कलसी के बाद से कोई असी मार्केट या शॉप या रेस्टोरेंट्स कुछ भी नहीं ऐसे आए हैं और बड़ी बुरी हालत है एक पहाड की में देखा आती के साथ सारा मलवा देखे कैसे नीचे आ गया है और बहुत रिस्की है सरीय वगएर सब निकले में देखी यह सरीय सारी यहां से सारे सरीय यह जो इन्होंने पहले क्या हो गई यहां पर फैंसिंग की हुई होगी पहाड के लिए क्योंकि कच्छा पहाड मैंने बताया आपको कच्छे पहाड लग रहे मुझे तो फैंसिंग की होगी वह फैंसिंग भी पूरी मतलब एक दम बैंड हो रखे साइड और देखे कैसे पूरा मलवा नीचे है हुआ है तो मुझे लग रहे है यह नया रास्ता है ओ यहां पर नेचुरल स्प्रिंग वाटर है मैं दिखाती काम लगों को एक सेकंड है यह रविंदर जी अपना पूरा फेस्वाश वाश अगेरा करें पाइप लगाया हुआ है यह नहीं पी सकते है और मुझे भी नॉमेडिक इंडियन पी लेता है हर जगें का पानी जाओ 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 लोकल लोग यहां शायद पानी वानी पीने के लिए ही रूपते हैं यह पीने लाएक है यह पानी अच्छा पीने लाएक है किया पाइपलाइन को यह का है यह नहीं नाचुरल है अच्छा पहाड़ों से आ रहे है हां जी अजैगा तो तो अच्छा अच्छा को जो टो आए को जो अच्छा वहां है आप दीशन तरह है हां जी अब लेते हूं अच्छा वो में शूज जालके आगी जास्ता है बद्गन सब्सकें नेन कि अमयंगे देखल जहां प्रस करें दर क्या है करें दर दो खुप्सकी जारा है यह दो आपता नहीं जाया रहा है इस नयुद्धर जा जाते जारा है ज्यासे नेचे निचे जमीदी लिए भी ने दिख़्ा ना अब बिल्कुल गुरुबरे पहाड़ नोकीले पत्थर कैसे है यह जब अब आप कि अ कि यहां पर बेहां कि मंदीर रेच जड़ी ज़ए है अजसे पाड़ लोगि पुचों मैं पुचों मैं जड़ी पुचों मैं लोगए से अब खादी तो इस जिगे का नाम है हईया अलसी इतना उपर चड़े था उता होता आदिया जी अभी उत्रा ही आई यह पूरी इस दो पुई अच्छा शेहर सा लग रहा है विद्ला पहाड के हिसाब से चोटे-बूटा काउं नीए विए टाउन हां काउट कुल टाउन तो ही माचल का से लग रहे है जैसे विलासपुर से निया ज़िए वैसे आपको दावा जी टाइगर फॉल 46 प्रिमेटरी दर से है टाइगर पॉल चक्रा तब इधर है 24 किलो मेटर शीदेख जाना ते दर याना है इसी दो जाना है हुआ है प्राज्यों नहां कि एक अकेला घर है वहां पर फुल लग तो फाइब के पीछे चिपके हैं यह अकेला घर था कैसे चाते होंगे वहां तक मतलब ना कोई रास्ता होगा पैदल ही चलना पड़ता है इनको एक घंटा का पैदल ट्रेक होता है उसके बाद वो लोग में रोड तक पहुंच पाते ह अब एसे एसे एडिया जहें हैं पर इस तरीके के कई जगे इस तरीके के रिजोर्ट में बनाए हुए है होंच चेक कर रही थी तो इस तरीके के हैं कि एक घंटे का तो ट्रेकिंग का रास्ता है वहां तक माशने के यह पैदल है करें जैसे ने आगे बढ़ना शरू की आये तो हादे हूआ के अनदर भेसले में सुछ त्थीकी है लगे में लदे में लदेव है अ खचे आम से लदेव है अब यह गाओं पढ़ा है बीच में सेंच और यहां से कितना रह गया यह कितना रह गया बटे 18 km चोटा से गाओं है कोई सेंच लेकिन सीनरी का भी अच्छी है तो अन्य सीनरी तो अप्रीस है बहुत अच्छी है कि पाले थे बेंगे बेंग कर्वयर को पोडिकन है कि अबस्क्राइब को और टेंगे बेंगे अच्छी होटल आपर आपक्स अबाद की खाला को अबस्केया अबस्वेया है यह कोंआ है को कर भाफ जबैंक थे बंक हमें उन्हों था ना रहे ले कृफ़ायं पारफ यह वन्हा कर दो कर दो कर दो कि अब बस अब हम पहुंच गए हैं चक्राता और यहां से लगब गेड एक गेड़ किलो मिटर बचाए अब और यहां पर जगे जगे बोर्ट लगें में हैं मतलब पाला और बर्फ पुरभाविचेत्रु मतलब शायद बर्फ यहां होती है चाहिद कि हम मतलब सर्दिय में काफी ज़्यादा बर्फ यहां पर गिरती है कि अब इसके बाद हम लोग निकलते हैं अगर ज़्यादा स्टे करते हैं तो तब हमें फिर से देने पड़ेंगे इसके बाद हम लोग डायरेक्ट यहां से होटल के लिए निकल गई क्योंकि होटल की ना हमने कोई एडवांस बुकिंग नहीं की थी हां उन से फोन पर बात की थी हमने और उसके बाद उन्होंने बताया था हां उनके पस रूम सब लेबल हैं तो वस अभी फिलाल हम होटल के यही निकल रहे थे यहां से और उसके बाद जो नेक्स वीडियो होगा उसमें आप लोगों के साथ अपने होटल का रूम टूर और बाकी के वीडियो ज़रूर शेयर करूंगे तो फ्लीज कीप वाचिंग टीप खालबर बाकी बादद्साइब हो ओस्यक्ट लेक्र עणी जर्लीज कीप आई